Welcome friends, self adhyan पर python tutorial में हम अपने नेक्स्ट ऑपरेटर की ओर चलते हैं जिसका नाम है logical operator. Logical operator basically हमारी वैल्यूज़ के बीच कंपैरिजन करने के लिए होता है कि हमारा जो लॉजिकली रिजल्ट है वो कैसा है। अगर हम दोनों कंडीशंस को फुलफिल करना चाहते हैं, यानी कि हम जो भी कंडीशन दे रहे हैं वो हम चाहते हैं सारी की सारी फुलफिल हो, तो उस केस में हम एंड ऑपरेटर का यूज़ करते हैं। एंड ऑपरेटर अगर हम यूज़ करते हैं तो वहाँ पर सारी कंडीशंस जो भी हम लगा रहे हैं वो हमारी ट्रू होनी चाहिए अगर हम अपना रिजल्ट को देखना चाहते हैं। अगर हम किसी भी एक कंडीशंस के फॉल्स होने पर, किसी भी एक कंडीशन के ट्रू होने पर रिजल्ट चाहते हैं तो उस केस में हम और का यूज़ करते हैं, और हम चाहते हैं कि हमारी कंडीशंस में उस तरीके का रिजल्ट ना हो तो हम not operator का यूज़ करते हैं। अब हम इनको स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ को अच्छे से देखने वाले हैं और प्रैक्टिकली भी देखने वाले हैं, जिससे ये सभी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, logical operator केस हमारा एक लोअर केस है और यहाँ पर ये जो एंड और और नॉट का हम यूज़ करेंगे वो स्मॉल लेटर में ही करना है। If any value zero, अगर हमारी कोई भी वैल्यू ज़ीरो होती है तो वो फॉल्स की तरह ट्रीट करा जाएगा और नॉन ज़ीरो वैल्यू चाहे वो पाँच छः सात कुछ भी हो वो हमारी ट्रू के रूप में ट्रीट होगी। उसी को हम आगे फॉलो करने वाले हैं। तो जैसे कि यहाँ पर एक चार्ट बना हुआ है एंड का और और टेबल का। ट्रू दोनों कंडीशन होने पर या जितनी भी कंडीशन हम दे रहे हैं उनके ट्रू होने पर ही हमारा रिजल्ट ट्रू होगा, यानी कि हम जितनी भी स्टेटमेंट लगा रहे हैं वो अगर ट्रू रहती हैं सारी की सारी तो ही हमारा रिजल्ट ट्रू आने वाला है। अदरवाइज कोई भी एक कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो उस केस में हमारा रिजल्ट नहीं आने वाला, वो फॉल्स के रूप में ट्रीट किया जाएगा। लेकिन अगर हम यहाँ पर और ऑपरेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं और कोई भी एक स्टेटमेंट ट्रू होती है या दोनों स्टेटमेंट ट्रू होती है तो हमारा रिजल्ट ट्रू ही आने वाला है। दोनों रिजल्ट फॉल्स के केस में ही हमारा रिजल्ट फॉल्स होने वाला है। तो दोनों कंडीशन अगर फॉल्स होंगी और में तो ही रिजल्ट हमारा फॉल्स आने वाला है। पहली ट्रू या दूसरी फॉल्स मिले या पहली फॉल्स दूसरी ट्रू मिले तो हमारा रिजल्ट उस केस में ट्रू आएगा। तो हम इसे अभी प्रैक्टिकली एंड के कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, उसके बाद इसको प्रैक्टिकली देखेंगे तो और भी अच्छे से हमें क्लियर हो जाएगा। थोड़ा सा फिर से हम पढ़ लेते हैं। If both value is true then result true, otherwise any one value is false और both value is false then result is false. अब इसे कैसे हम यूज करेंगे, जैसे यहाँ पर आप देखें हमने एक चेक करा है फोर ग्रेटर देन फाइव, तो हमारी कंडीशंस तो यहीं फॉल्स हो चुकी है क्योंकि फोर ग्रेटर देन फाइव नहीं होता, तो सेकंड चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है। फिर भी हम अगर चेक करें सिक्स लेस देन थ्री तो ये भी गलत है, यहाँ पर दोनों कंडीशन ही फॉल्स हैं और हमारा रिजल्ट आया है फॉल्स के रूप में। फिर हमने देखा four greater than two, yes four की वैल्यू मोर देन है टू से, एंड दूसरी जो स्टेटमेंट है उसमें लिखा है सिक्स मोर देन थ्री और ये भी ठीक बात है। तो दोनों कंडीशंस हमारी यहाँ पर ट्रू है और एंड ऑपरेटर हमने यूज़ करा है तो रिजल्ट भी आएगा ट्रू के रूप में। इसी तरीके से हमने एक और वैल्यू चेक करी है four double equal to four, बिल्कुल फोर की वैल्यू फोर के इक्विवेलेंट है, and three less than six और तीन की वैल्यू भी छः से छोटी है, तो इसलिए हमारा रिजल्ट यहाँ पर आ गया है ट्रू। अब इसको प्रैक्टिकली हम एक बार देखते हैं। यहाँ पर हम x में सपोज ट्वेल्व वैल्यू ले लेते हैं, y में ले लेते हैं ट्वेंटी और z में ले लेते हैं थर्टीन। अब हम यहाँ पर चेक कर रहे हैं x की वैल्यू क्या y से बड़ी है? यस, x की वैल्यू y से बड़ी है, सॉरी uh, x की वैल्यू y से बड़ी नहीं है, x की वैल्यू y से छोटी है। हम एक बार यहाँ पर ऑपरेटर थोड़ा बदल देते हैं, x less than y, yes x less than y है, और मैंने दूसरी भी कंडीशंस लगाई है z less than y, तो दोनों कंडीशन यहाँ पर ठीक है क्योंकि y की वैल्यू मोर देन है x और z से, तो उस केस में हमें रिजल्ट मिला है ट्रू। अगर हम सेम कंडीशन लगाते हुए यहाँ पर लिख देते हैं z equal to Y और इनके बीच लगा देते हैं एंड ऑपरेटर, तो यहाँ पर सेकंड केस गलत है और इस वजह से हमारा जो रिजल्ट है वो आया है फॉल्स के रूप में। तो बेसिकली अब आप समझ चुके होंगे एंड का कंसेप्ट क्या होता है। जितने भी स्टेटमेंट हम चेक करा रहे हैं वो सारी स्टेटमेंट ट्रू होंगी तो रिजल्ट ट्रू आएगा। कोई भी एक स्टेटमेंट अगर गलत हो जाती है, फॉल्स हो जाती है, तो रिजल्ट हमारा फॉल्स के रूप में आता है। एक और ख़ास बात है इसमें, अगर हमारी नॉन बूलियन वैल्यू होती है तो हमारा हमेशा नॉन वैल्यू बूलियन रिजल्ट ही शो होता है। जैसे सपोज यहाँ पर नॉन जीरो वैल्यू हमेशा हमारी ट्रू होती है। एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। हमने लिखा है ज़ीरो एंड फाइव, तो हमारी ज़ीरो वैल्यू ट्रू है, इसलिए हमारा रिजल्ट आएगा ट्रू यानी कि ज़ीरो। अगर हम कोई भी इसके अलावा वैल्यू लेते हैं नॉन बुलियन जैसे फाइव एंड नाइन, तो हमारा सेकंड स्टेटमेंट का रिजल्ट ट्रू होगा। यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट अगर ट्रू नहीं है तो ऑलवेज सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर ट्रू होने वाली है। जीरो एंड फाइव में ज़ीरो ट्रू था, हमारी यहाँ पर रिजल्ट आया है ज़ीरो। फाइव एंड नाइन में हमारा रिजल्ट नाइन आया है, सेवन एंड थ्री में हमारा रिजल्ट थ्री आया है, सेवन एंड वन में भी हमारा रिजल्ट वन आया है। उसका रीज़न क्या है? If in above we use zero यानी कि फॉल्स जो स्टेटमेंट है, then result is A. Zero होने पर हमारा रिजल्ट पहले वाला आएगा, अदरवाइज रिजल्ट आएगा सेकंड वैल्यू का जो भी एंड के बाद में लगा है।
यहाँ पर एम्प्टी स्ट्रिंग भी एज ए ज़ीरो हम मानते हैं और देखेंगे आप नीचे की तरफ डबल इन्वर्टेड यानी कि हमने दिया है खाली स्ट्रिंग वैल्यू एंड बिंदु। तो यहाँ पर हमारा सेकंड स्टेटमेंट नहीं आ रहा है, जैसे ऊपर आता था वन एंड सेवन में सेवन, यहाँ पर हमारा ज़ीरो माना गया है, ज़ीरो ट्रीट किया गया है एम्प्टी पैरामीटर को, इसलिए हमारा रिजल्ट ये पहला पैरामीटर का ये आया है जो कि हमारा फॉल्स है। तो फॉल्स एंड ट्रू में अगर हम चेक करते हैं तो फॉल्स आएगा, अदरवाइज नॉन बुलियन है तो हमारा सेकंड स्टेटमेंट का रिजल्ट ही आने वाला है। प्रैक्टिकली इसको एक बार और देख लेते हैं हम। यहाँ पर हमने लिया है ज़ीरो एंड सेवन, तो आप देखेंगे रिजल्ट आया है ज़ीरो। अदरवाइज इसके अलावा हम जो भी रिजल्ट डालते हैं सिक्स एंड नाइन, क्योंकि वो हमारा नॉन बुलियन है और एंड के बाद वाला स्टेटमेंट ही हमारा ट्रू होने वाला है, चाहे वो वैल्यू बड़ी हो या छोटी हो, उससे कोई यहाँ पर इश्यू नहीं है, हमारा रिजल्ट आने वाला है सेकंड पैरामीटर वाला। अगर हम एक एम्प्टी स्ट्रिंग पास कराते हैं और चेक कराते हैं तो हमारा एम्प्टी स्ट्रिंग वाला आने वाला है। अदरवाइज हम कुछ भी ले लेते हैं वैल्यू और यहाँ से नॉन एम्प्टी स्ट्रिंग पास कराते हैं तो हमारा आप देखेंगे सेकंड पैरामीटर को ही यहाँ पर ले रहा है। तो ये था हमारा एंड ऑपरेटर। और ऑपरेटर के बारे में हम देख लेते हैं, जैसा कि हमने बात करी थी कि यहाँ पर कोई भी वैल्यू अगर ट्रू होती है, कोई भी एक, तो हमारा रिजल्ट ट्रू आने वाला है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा ट्वेंटी मोर देन ट्वेंटी फाइव, ये तो गलत है, ट्वेंटी मोर देन ट्वेंटी फाइव नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पर एक बार और चेक करा फाइव मोर देन टू, तो एक कंडीशन ठीक है, एक कंडीशन गलत है, तो भी हमारा रिजल्ट आ रहा है ट्रू के रूप में। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, twenty double equal to twenty, yes, और फाइव यहाँ पर हमने डाल दिया मोर देन टू, तो यहाँ पर दोनों कंडीशन ट्रू है तब भी हमारा रिजल्ट ट्रू ही आएगा। तो और हमारा अपोजिट होता है, कोई भी एक कंडीशन ट्रू होने पर रिजल्ट ट्रू दे देता है। इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से, W W W dot self adhyan dot in पर विजिट करने के बाद आप एज अ मेंबर अगर हैं तो वहां से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे और जितनी भी पीडीएफ हैं पाइथन से रिलेटेड उन सभी को स्टडी करने के लिए आप वहां से डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पर हमने देखा और का भी एग्जाम्पल, not के साथ भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, डबल इक्वल के साथ तो हमने इसे कंपेयर कर ही लिया है। और अगर हम चाहें तो कैरेक्टर्स के साथ भी, जैसे हमने देखा ऊपर की तरफ अगर हम सबसे पहले पैरामीटर को डालते हैं फॉल्स तो हमारा रिजल्ट पहले वाला आता है, अदरवाइज हमारा रिजल्ट दूसरे वाला आता है। लेकिन यहाँ पर हम कोई सा भी स्टेटमेंट डाल देते हैं, यहाँ पर हमारा फॉल्स स्ट्रिंग पर ही सेकंड पैरामीटर आएगा, अदरवाइज हमारा पहला पैरामीटर आने वाला है।
जैसा कि अपोजिट था, हमने लिखा नाइन एंड ज़ीरो, तो अगर सेकंड स्टेटमेंट होता है हमारा ज़ीरो और के केस में तो सेकंड वाला पैरामीटर नहीं आता, पहला पैरामीटर आता है। लेकिन यहाँ पर तो हमने एंड लगाया है नाइन एंड ज़ीरो, तो हमारा ज़ीरो ही आएगा क्योंकि ये अपोजिट है। अगर हम लगाते हैं नाइन और ज़ीरो तो उस केस में आप देखेंगे पहला पैरामीटर आएगा, यानी कि एंड में आता था हमारा पहला स्टेटमेंट फॉल्स होने पे दूसरा पैरामीटर, और यहाँ पर पहला पैरामीटर हमारा आएगा अगर दूसरा पैरामीटर फॉल्स है। या हम कुछ भी लगा लेते हैं सिक्स और थ्री, तो भी हमारा यहाँ पर पहला मीटर आ रहा है राज एंड राजा एंड रानी की जगह हम लिख देते हैं राजा और रानी, तो भी हमारा यहाँ पर पहला पैरामीटर आने वाला है। अगर हम यहाँ पर ज़ीरो ले लेते हैं उस केस में हमारा जो रिजल्ट है वो पहले वाला आएगा। अगर हम इसको अपोजिट ले लेते हैं तो हमने ले लिया यहाँ पर ज़ीरो और राजा, उस केस में हमारा आएगा सेकंड वाला रिजल्ट। तो ये हमारा एंड वाले से अपोजिट है। नेक्स्ट हमारा ऑपरेटर रहता है इसमें नॉट, और नॉट के अकॉर्डिंग ये नहीं होना चाहिए। जैसे आप देखें not five greater than three, लेकिन यहाँ पर तो फाइव ग्रेटर देन थ्री है और ऊपर हमने लिखा है नहीं होना चाहिए, तो इसलिए यहाँ पर रिजल्ट आया है फॉल्स। इसी तरीके से हम और भी वैल्यू को कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ पर हमने लिखा not five not equal to five, yes ये यहाँ पर ट्रू है क्योंकि नहीं होना चाहिए पाँच पाँच के बराबर, लेकिन ये पाँच पाँच के बराबर है, तो उस केस में यहाँ पर हमें रिजल्ट मिला है ट्रू। यहाँ पर नॉट में अगर हम कोई एम्प्टी वैल्यू देते हैं ज़ीरो या एम्प्टी स्ट्रिंग, तो ही उस केस में हमारा रिजल्ट ट्रू होता है। अदरवाइज कोई भी ज़ीरो से अदर वैल्यू होती है नॉन बुलियन, तो हमारा रिजल्ट वहाँ पर फॉल्स के रूप में दिखाई देता है। चाहे हम नॉट में आप देखें सिक्स लगाया है या नॉट में हेलो, उस केस में हमारा फॉल्स रिजल्ट आ रहा है। या हम कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर लेते हैं तो भी हमारा यहाँ पर फॉल्स के रूप में आ रहा है। अगर हम ज़ीरो वैल्यू लेते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर में तो ही हमारा केस रिटर्न ट्रू के रूप में दिखाएगा। यहाँ पर हम एक वैल्यू ले लेते हैं x में ट्वेल्व, और यहाँ पर हम अगर चेक करें not x less than fourteen, लेकिन यहाँ पर हमारा x की वैल्यू जो है वो फोर्टीन से छोटी है, उस केस में हमें यहाँ पर रिजल्ट मिलने वाला है फॉल्स। इसी तरीके से अगर हम चेक करें not x more than thirty, yes ये कंडीशन हमारी ठीक है नॉट के हिसाब से, तो उस केस में हमें रिजल्ट मिलने वाला है ट्रू।
तो ये थे हमारे logical operator जिनको हमने सीखा एंड, और और नॉट के बारे में। एक दो बार अगर आप इसे फिर से रिवाइज करेंगे तो आपको अच्छे से ये चीज़ें सारी समझ आ जाएंगी। नेक्स्ट वीडियो में हम और भी ऑपरेटर्स के बारे में बात करने वाले हैं। Python tutorial में आगे और भी कई सारे वीडियोस आने वाले हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अपडेट के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स को भी और वीडियो को शेयर करें जिनसे उनको भी हेल्प मिले ये Python tutorial सीखने में। आज की वीडियो में इतना ही। बाकी के अपडेशन के लिए जुड़े रहिए सेल्फ अध्ययन के साथ। Thank you.